इस क्लास पे अगर आपने क्लिक किया है तो आप ये मान के चलिए कि जब तक ये क्लास खत्म होगी आप बेसिक इंग्लिश वाक्यों की ट्रांसलेशन सीख चुके होंगे स्ट्रक्चर के साथ। मतलब ये नहीं है कि मैं बोलूंगी कि हाँ इसको रट लो या ऐसे कर लो, नहीं, आप सीखोगे, आप खुद से बनाने लगोगे जब तक ये क्लास खत्म होगी तब तक। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। हे एवरीवन, स्वागत है आपका आज के क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम, आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy. नए हैं अगर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करते वक्त बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आगे ऐसी क्लासेस आए तो आपको पता चले। और जो लोग भी रोज अटेंडेंस लगाते हैं, हेलो जी हेलो, कैसे हैं आप सब? बढ़िया होंगे। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। उसके पहले क्लास को लाइक और शेयर कर दो ताकि और लोग जुड़ जाए क्लास में, ठीक है। सबसे पहला जो शब्द है हमारा वो है do. Do देखो दो तीन तरीके से इस्तेमाल होता है। दो अभी बता दे रही हूं, एक इंटरोगेटिव वाला जो है वो किसी और दिन किसी क्लास में करा दूंगी, क्योंकि एक साथ तो बहुत सारी चीजें मैं आपका, मैंने अगर आपको करा दी तो आप बना लोगे उसकी खिचड़ी और फिर नहीं खा पाओगे, है ना, ऐसी वाली खिचड़ी बन जाती है। तो दो चीज, दो यूजेज आज बताऊंगी। जो इंटरोगेटिव वाला है वो किसी और दिन किसी और क्लास में करा दूंगी। कमेंट करके बताना अगर वो वाला क्लास आपको जल्दी चाहिए तो, ठीक है। चलो, डू जो है इसका सीधे सीधे मतलब होता है करना, ठीक है, कोई चीज को करना। या फिर दूसरा इस्तेमाल क्या है कि ये इंस्ट्रक्शन के तौर पर भी यूज होता है। जैसे इसको करो, है ना, किसी को अगर बोलना है आपको, इंस्ट्रक्शन किसी को देनी है, order basically, not really instruction instruction but order के बात अगर करें तो हम डू का इस्तेमाल करते हैं किसी से कोई चीज करवाने के लिए। डू को इस्तेमाल करते वक्त जिस बात का ख्याल रखना चाहिए वो क्या है, वो ये है कि डू का इस्तेमाल आप आई, you, we और दे के साथ करते हैं। ये बेसिक रूल है, this is very basic and you should know it, मतलब आपको ये पता होना ही चाहिए, है ना। तो डू के साथ डू जो है आई you we दे के साथ यूज होता है। और ये जो ये जो इस्तेमाल है डू का, जहां पर डू जो है वो करना के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है, वहां पे इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनता है जहां पर सब्जेक्ट होता है, बहुत बेसिक स्ट्रक्चर है तो कुछ बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस वाला स्ट्रक्चर नहीं है। सब्जेक्ट होता है, डू होता है और अदर वर्ड्स होता है। मतलब आपको hindi se english में अगर वाक्य ट्रांसलेट करना हो और आपको उस वाक्य में करना या करने से संबंधित कुछ दिखाई दे रहा हो तो आप जो है क्या ढूंढोगे वाक्य में, सब्जेक्ट ढूंढोगे और डू आपने पता है कि लगाना है, और जो भी वाक्य बचेगा बाकी उसको इंग्लिश करके अदर वर्ड्स के जगह पर रख दोगे। ये बेसिक काम कर लो, ठीक है। उदाहरण देख लो, मैं अपना काम करता हूं, ये वाक्य है, मैं अपना काम करता हूं, तो यहां पर करता हूं, करने का फीलिंग आ रहा है तो डू तो लगेगा, ठीक है। अब सब्जेक्ट ढूंढो, कौन काम करता है, सब्जेक्ट कैसे निकालते हैं वाक्य में, वाक्य से पूछो कौन, तो कौन काम करने की बात कर रहा है, मैं। मैं की अंग्रेजी क्या होती है, आई। आई हमारा सब्जेक्ट है तो आई करता हूं है तो डू लग गया। अपना काम, अपना मतलब माई और काम मतलब वर्क, my work, ये अदर वर्ड्स की जगह पे आ गया, तो I do my work. बहुत बेसिक ट्रांसलेशन है, आप इसको कर लोगे तो मतलब ये स्ट्रक्चर के थ्रू आप इसको आराम से बना पाओगे। अपना गृह कार्य करो, है ना, करो इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं हम लोग, है ना, तो you do your homework, same structure follow होगा, सेम लॉजिक भी फॉलो होगा जो पहले वाले में बताया। डू की जब बात करते हैं, एक और शब्द की बात आती है जिसका जो होता है डज, इसका मतलब होता है करना, लेकिन डू से ये कैसे अलग है दो तरीकों से। सबसे पहला, ये इंस्ट्रक्शन के तौर पर, ऑर्डर के तौर पर नहीं यूज होता है, ठीक है, ये इंस्ट्रक्शन या ऑर्डर के तौर पर नहीं यूज होता है, पहला। दूसरा, इसका यूजेज अलग है, ये ही she it name के साथ यूज होता है। स्ट्रक्चर सेम है, subject plus does plus other words. वो अपना काम करता है तो he does his work, he subject है, करता है तो डज लग गया, और his work अपना काम, मतलब कि his work, ठीक है। वो अपना काम करती है, she does her work, ये इस तरीके से यूज होता है। अगला है डूइंग, है ना, डूइंग, डू के साथ आईएनजी लगा, बन गया ये डूइंग। और मतलब के मतलब वाक्य में क्या दिखेगा हिंदी वाले वाक्य में, ताकि हम पहचान जाए कि अंग्रेजी में डूइंग लगेगा। सिंपल, कर रहा हूं, कर रहा है, कर रही है, कर रहे हैं, कॉन्टिन्यूअस वाली फीलिंग आ रही है, तभी आईएनजी लगा है, ठीक है। मैं अपना काम कर रहा हूं, I am doing my work. Doing इस्तेमाल किसके साथ होता है, तो जी सबके साथ होता है डूइंग इस्तेमाल, आ, लेकिन आई अगर है तो एम लग जाएगा, मतलब एम डूइंग हो जाएगा। You we दे है तो आर डूइंग हो जाएगा, और ही she it name है तो is doing हो जाएगा। एग्जाम्पल देखो समझ में आएगा। स्ट्रक्चर कौन सा फॉलो होगा, ये वाला फॉलो होगा स्ट्रक्चर। सब्जेक्ट लगेगा, इज नहीं तो एम नहीं तो आर, तीनों में से कोई एक लगेगा, उसके साथ डूइंग लगेगा और अदर वर्ड्स रहेगा, ठीक है। मैं अपना काम कर रहा हूं, I am doing my work. वह अपना काम कर रहा है, he is doing his homework. वह अपना होमवर्क कर रही है, she is doing her homework. We are, हम अपना काम कर रहे हैं, we are doing our task. अगला शब्द है डिड, जिसका मतलब होता है किया, ठीक है, किया, ये इसका मतलब होता है। और स्ट्रक्चर होता है subject plus did plus other words. ये काफी ज्यादा इस्तेमाल होने वाला शब्द है, तो इसके प्रति थोड़ा सा ज्यादा सचेत रहिएगा इसका इस्तेमाल करते वक्त। इसका भी और भी यूजेज होता है, वो मैं किसी और दिन करा दूंगी क्लास में। आज किया वाला यूजेज को देखो, ठीक है। उसने अपना सर्वश्रेष्ठ किया, सर्वश्रेष्ठ मतलब क्या होता है, बेस्ट, है ना। She did her best, she did her best. Did सबसे अच्छी बात है कि ये सबके साथ इस्तेमाल होता है, I you we they he she it और किसी भी नाम के साथ। हमने अपना काम किया, we did our work. उसने अपना होमवर्क किया, he did his homework. उसने अपना सर्वश्रेष्ठ किया, she did her best. अगला शब्द है वॉज डूइंग, वर डूइंग, ठीक है, मतलब डूइंग का ही यूज है। पहले पढ़ा is M R के साथ, अब भी पढ़ रहे हैं वॉज और वर के साथ। क्या दिखेगा वाक्य में तो समझ जाएंगे, कर रहा था, कर रहे थे, कर रही थी। ये अगर वाक्य में यूज कर रहे हो तो वॉज डूइंग या वर डूइंग यूज होगा, ये ध्यान रखना होगा, डिपेंडिंग ऑन के सब्जेक्ट क्या है, ठीक है, यानी कि किसके साथ क्या लगेगा ये ये केयरफुल रहना होगा। स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट प्लस या तो वॉज डूइंग या तो were doing plus other words. जैसे मैं अपना काम कर रहा था, I was doing my work, I was doing my work. Rule क्या है, वॉज जो है वो आई, ही, she, it और किसी भी नाम के साथ लगता है। वर जो है वो you we दे के साथ यूज होता है। मतलब अगर ये सब्जेक्ट के जगह पर है तो वॉज डूइंग और अगर ये है तो वर डूइंग, ठीक है। वो अपना होमवर्क कर रहा था, he was doing his homework. वो अपना होमवर्क कर रही थी, she was doing her homework. हम अपना काम कर रहे थे, we were doing our work या our task. अगला है will do, यानी कि डू के साथ विल का इस्तेमाल क्लियर है कि फ्यूचर यूज है ये, ठीक है। कैसे, क्योंकि विल लगा हुआ है। करूंगा, करेगा, करेंगे, अगर वाक्य में है तो will do का यूज होगा। मैं अपना काम करूंगा, I will do my work, है ना। विल की बढ़िया बात क्या है कि सबके साथ यूज होता है, तो will do भी सबके साथ यूज हो जाएगा। स्ट्रक्चर फॉलो होगा, subject plus will do plus other words. मैं अपना काम करूंगा, I will do my work. आप अपना गृह कार्य करेंगे, you will do your homework. वह अपना काम करेगा, he will do his work. अगला है will be doing, ये भी बहुत यूज होता है, इसीलिए अलग से बता रही हूं इसको, ठीक है। ये होता है ऐसे यूज, कर रहा हूंगा, कर रही होगी, कर रहे होंगे, कर रहा होगा। अगर ये सब कुछ अपने वाक्य में यूज कर रहे हो तो इंग्लिश में will be doing का यूज कर लेना, ठीक है। तो एक अच्छा खासा पोर्शन जो है वाक्य का will be doing ले लेगा, बाकी बहुत माइनर वाले शब्द होते हैं उसको आप खुद ही ट्रांसलेट कर लोगे। I will be doing my work, मैं अपना काम कर रहा हूंगा, I will be doing my work. Will be doing सबके साथ यूज हो जाएगा क्योंकि विल लगा हुआ है, तो विल वाला लॉजिक यहां पर काम करेगा, ठीक है। Structure subject plus will be doing plus other words, ठीक है। मैं अपना कार, काम कर रहा हूंगा, I will be doing my work. आप अपना गृह कार्य कर रहे होंगे, you will be doing your homework. वह अपना काम कर रहा होगा, he will be doing his work. Clear हो गई बात? तो ये कुछ बेसिक वाले ट्रांसलेशन के टेक्निक्स थे जो आपने आज की इस वीडियो क्लास को क्लिक करके ज्ञान जो है वो हासिल कर लिया। सिंपल, आपको कुछ नहीं करना है। मैंने इसमें क्या कराया आज आपको, मैंने आपको इसमें आज कराया do, does, did, उसके साथ कराया मैंने आपको डूइंग, पास्ट और प्रेजेंट पास्ट और पास्ट और प्रेजेंट दोनों में, और फ्यूचर वाले भी करा दिया will do और will be doing, ठीक है। ये गिन करके इनको प्रैक्टिस करो, कॉपी में लिखो, मतलब क्या होता है लिखो, स्ट्रक्चर को खाली लिख के प्रैक्टिस करो, सिर्फ लिख करके प्रैक्टिस करो स्ट्रक्चर को, मतलब को।
देखो कैसे वाक्य नहीं बना पाते हो, बहुत आसानी से वाक्य बना लोगे, है ना। क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे बताओ, बढ़िया लगी है क्लास को लाइक करना है, क्लास को शेयर करना है, क्योंकि आपके क्लास के आपको क्लास जब आप लाइक करते हो क्लास को या शेयर करते हो, मुझे मुझे पता चलता है कि हाँ क्लास आपने लाइक क्या करा है, शेयर करा है, तो मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। तो मैं ना ऐसे सिलेक्टेड टॉपिक्स लेकर के आ पाती हूँ, मतलब होता है ना एक मोटिवेशन मिलती है, एंथुजियाज्म रहता है, रिसर्च करता है इंसान बैठ करके कि कैसे तो मैं पढ़ा दूं तो आपको समझ में आ जाए, है ना। तो ये इसके लिए फ्यूल मुझे कहाँ से मिलता है? आपके कमेंट से, आपके सब्सक्राइब करने पर, आपके क्लास को लाइक करने पर, आपके क्लास को शेयर करने पर। आप मेरे को जब व्हाट्सएप पर मैसेज करते हो, आप मेरे को जब टेलीग्राम पर मेरे से जुड़ते हो, है ना, एक सब्सक्राइबर मिलता है, पता है, एक सब्सक्राइबर हो गया या एक व्हाट्सएप पे नंबर ज्वाइनिंग होता है ना, बहुत बहुत मोटिवेशन मिलता है, है ना। आप इस चीज को अगर रिस्पेक्ट करते हो तो आप भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। लाइक और शेयर तो आपने अब तक कर दिया होगा। इसके अलावा अगर आपने कोई कोर्स करनी है, जैसे बेसिक से प्रो, इंग्लिश की राइटिंग, इंग्लिश की ग्रामर, इंग्लिश की रीडिंग या ई बुक्स चाहिए तो हमारी ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, Sanreeti English Academy Google Play Store पर है। कोई दिक्कत हो तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके पता कर सकते हैं। अच्छा हाँ, ऐप पर जो है ना वो पेड कोर्सेज और फ्री कोर्सेज दोनों हैं, तो जो आपकी इच्छा करे वो कर लीजिएगा, सीख आप दोनों में ही जाओगे, है ना। इसके अलावा ई बुक्स इस वेबसाइट पर भी हैं, आप हमारे यहाँ से हमारी ई बुक लो या किसी और की ई बुक लो। आपको ई बुक को ये पीडीएफ होता है तो इसको डाउनलोड करना और उसको बाद में सुरक्षित रखना अपने पास, अपने को सेंड करके या मेल खुद को कर, करके, ये बढ़िया होता है, है ना। ये रखोगे तो बढ़िया रहेगा, सेफ रहेगा, सुरक्षित रहेगा। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा और फेसबुक इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching, stay tuned to Sanreeti.